हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट के लेक्चर में हमने देखा bevel gear की टर्मिनोलॉजी, bevel gear की डिज़ाइन और आज bevel gear का ये थर्ड लेक्चर है और उसमें हम देखने वाले हैं example. So let's start the example for bevel gear. आप देख सकते हो यहाँ पे जो एग्जाम्पल मैंने रखा है वो 2012, 13, 15 बहुत बार आ चुका है। उसका मतलब है कि ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और आपने स्पर और हेलिकल गियर की डिज़ाइन का जो एग्जाम्पल है वो भी देखा, तो ये जो एग्जाम्पल है वो उसके जैसा ही है जैसे आपने स्पर गियर की डिज़ाइन की, फिर वो डिज़ाइन से आपने उसका एग्जाम्पल किया, हेलिकल गियर की डिज़ाइन की और वो डिज़ाइन से आपने एग्जाम्पल किया। सेम वे अगर आपने bevel gear की डिज़ाइन नहीं देखी हो तो देख लीजिए और प्रिपेयर कीजिए, उसके बाद आप ये एग्जाम्पल देख सकते हो। ठीक है, now two shaft at right angle, यानी कि यहाँ पे bevel gear में जैसे परपेंडिकुलर एक्सिस होती है, to each other are connected by a pair of bevel gears having full depth involute teeth. Okay, now the pinion having 20 teeth transmit 40 kilowatt at 750 RPM. तो यहाँ पे जो पिनियन है उसका डेटा दिया हुआ है ZP, यानी कि number of teeth on pinion ZP दिया हुआ है। उसके बाद ट्रांसमिट द पावर, यानी कि पावर दिया हुआ है 40 किलोवाट, जिसको हमने यहाँ पे वॉट में कन्वर्ट किया है 40 into ten raise to three. Then 750 RPM, तो ये आरपीएम जो है वो किसके हैं, पिनियन के। So NP is equal to 750 RPM. To the gear shaft running at 375 RPM, तो यहाँ पे गियर के आरपीएम भी दिए हुए हैं NG, that is 375 RPM. Now if the allowable static stress for the pinion and gear material are 170, so यहाँ पे allowable static stress जो दिया हुआ है पिनियन के लिए 100 एंड गियर के लिए 70 दिया हुआ है। Determine the module, pitch diameter and face width from the strength consideration. Now ये गिवन डेटा है, उसमें सबसे पहले यहाँ पे NP and NG दिया हुआ है एंड ZP दिया हुआ है। तो यहाँ पे Z और N का जो रिलेशन है वो कुछ इस तरह से है, जो कि हमने पहले भी डिस्कस किया था गियर रेशियो। जब हमने गियर रेशियो देखा था तो G is equal to NP upon NG is equal to ZG upon ZP। तो यहाँ पे ZG के अलावा ये तीनों हमारे पास है NP, NG और ZP, तो हमें यहाँ पे ZG मिल जाएगा। ओके, अब उसके बाद ZG फाउंड किया हमने।
उसके बाद टेन गामा पी, अगर आपने टर्मिनोलॉजी देखी हो तो गामा पी और गामा जी क्या है, कौन एंगल क्या है, वो आपको पता होना चाहिए। So tan gamma P is equal to Z P upon Z G is equal to point five. Same way gamma P जो है हमें मिल रहा है tan inverse point five is equal to twenty six point five six. Friends, एक आपको नोट बताना चाहता हूँ कि जब भी आप ये एग्जाम्पल कर रहे हो तो साथ में कैलकुलेटर लेके बैठो और कैलकुलेटर से ये जो कैलकुलेशंस है जो मैं बता रहा हूँ वो पॉज करके वो कैलकुलेशंस करते जाओ। काफ़ी स्टूडेंट्स का ऐसा होता है कि कहीं पे ब्रैकेट करना रह गया हो या कोई और कारण के थ्रू उसका जो आंसर है वो कैलकुलेटर से कैलकुलेटर से भी नहीं आ पाता, इसीलिए आप कैलकुलेटर का यूज़ करें, ठीक है। Tan gamma G is equal to Z G upon Z P is equal to forty upon twenty two point zero tan gamma tan inverse two point zero is equal to, यानी कि यहाँ पे गामा पी और गामा जी हमने फाइंड आउट किया। वैसे ही यहाँ पे Z dash P is equal to Z P upon cos gamma P, ठीक है, वो कितना होता है यहाँ पे, ये रहा जेड डैश पी और जेड डैश जी। अब फ्रेंड्स आपको ये पता ही होगा कि जेड डैश और पी और जेड डैश जी कहाँ पे यूज़ होगा। आपने, मैं फिर से बता रहा हूँ कि टर्मिनोलॉजी और bevel gear की डिज़ाइन नहीं देखी हो तो देख लीजिए, डायरेक्ट एग्जाम्पल मत देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जेड डैश फाइंड कर दिया, यहाँ पे 20 degree full depth involute system है, तो यहाँ पे लुईस फॉर्म फैक्टर जो है वो आएगा point four eight four minus point two eight seven upon Z dash P. तो जेड डैश पी हमने फाइंड आउट किया तो हमें वाई डैश पी मिला और वाई डैश जी मिला। अब हमारे पास ये जो है ये इसका मल्टीप्लिकेशन है sigma B P into Y dash P, तो ये करके हमें ये आंसर मिला, सेम वे नीचे भी आंसर मिला। अब ये दोनों में से जो कम है वो हमारा वीक पोर्शन होगा, यानी कि यहाँ पे 31 वाला जो है गियर वो है weak. So gear is weaker than the pinion in bending, okay, hence it is necessary to design the gear for bending. अब यहाँ पे क्या फाइंड किया है, pitch circle diameter M into Z P. तो यहाँ पे जेड पी हमारे पास है, मॉड्यूल एम क्या है, module. So D G is equal to M into Z G, यानी कि 40 मॉड्यूल। अब यहाँ पे सेंटर डिस्टेंस हम फाइंड आउट करेंगे, A zero centre distance is equal to, okay, centre distance is equal to under root D P by two square plus D G by two square. तो यहाँ पे हमने एम के फॉर्म में ये रख दिया है और आंसर जो मिला हमें एम के फॉर्म में मिला, मॉड्यूल के फॉर्म में मिला। तो B is equal to A zero by three और टेन, यानी कि यहाँ पे जो हमें टेन मॉड्यूल, ओके, तो बी हमें एज्यूम करना है एक्चुअली, तो हमें ए ज़ीरो फाइंड करना पड़ेगा और हम यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं तो seven point four five module या तो टेन मॉड्यूल, तो दोनों में से जो कम है वो हमें लेना है। तो यहाँ पे दोनों में से कम क्या है फ्रेंड्स, तो फेस विड्थ लेने के लिए दोनों में से कम जो है 7.45 मॉड्यूल। तो यहाँ पे हमारा जो <clears throat> फेस विड्थ का जो सिलेक्शन होगा वो कुछ इस तरह से होगा, 7.45 मॉड्यूल।
अब फाइनली हमें फाइंड आउट करना है बेंडिंग फोर्स, ठीक है, या तो हम बोल सकते हैं बेंडिंग स्ट्रेस। तो ये इक्वेशन जो है वो आपको डिज़ाइन डेटा बुक में मिल जाएगा। जब आप bevel gear की डिज़ाइन जो देखोगे डिज़ाइन डेटा बुक में तो वो आपको मिल जाएगा, ठीक है। So sigma B G into B into M Y dash G, ठीक है, यहाँ पे जी हमने इसलिए लिया है ताकि गियर वीक है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे बी जी लिया है, बी पी नहीं लिया, ठीक है, जो वीक है वो हम यहाँ पे लेंगे। So sigma B G into B into M Y dash G one minus B upon A zero, तो वो सब वैल्यू हम रखते हैं तो यहाँ पे मॉड्यूल स्क्वायर के फॉर्म में हमें आंसर मिलेगा one five seven point six seven into module square. Okay, now effective load, ये हमने, हमें क्या मिला, बेंडिंग फोर्स, वो भी मॉड्यूल के फॉर्म में। अभी मॉड्यूल फाइंड करना बाकी है। Now effective load जो है वो कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो V is equal to pi D P N P upon sixty into thousand point seven eight five four module metre per second. So F T is equal to P by V, तो हमें ये मिलेगा, एफ टी जो मिलेगा टेंजेंशियल फोर्स वो मिलेगा इस तरह से कुछ, ठीक है। तो हमें ये फॉर्म में रखना है, क्यों रखना है मैं बाद में आपको बताता हूँ। केवी जो है वो एज्यूम किया है हमने, ठीक है, वेलोसिटी फैक्टर जो एज्यूम किया है 5.6 upon 5.6 plus under root V, तो वी हमें यहाँ पे रख देना है, वी हमने यहाँ पे फाइंड आउट किया हुआ है जो हमें यहाँ पे रखना है। उसके बाद यहाँ पे के ए के एम, ठीक है, ये सब दिया नहीं हुआ, application factor, moderate factor, moderate load factor, ये सब दिया नहीं है, तो हम 1 एज्यूम कर लेंगे और एन एफ जो है 1.5 यहाँ पे लेते हैं। F effective is equal to उसका फॉर्मूला है K A K M F T upon K V, यानी कि ये हुआ F T max upon K V. तो यहाँ पे अगर एफ टी की वैल्यू रखते हैं यहाँ पे तो हमें जो फाइनली जो आंसर मिलेगा वो कुछ इस तरह से मिलेगा। फ्रेंड्स आप यहाँ पे पॉज करके ये आंसर, ये फॉर्म में आपको आंसर लाना है और आप, ठीक है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे कैलकुलेशन आपको करना है, ठीक है। ट्राई करो, हो जाएगा ये, ठीक है, बहुत इतना हार्ड नहीं है, हो जाएगा। ये सीधा ऊपर आ गया, ठीक है, और यहाँ पे इसको यहाँ पे डिवाइड कर दिया है, ठीक है। अब एस्टिमेशन ऑफ मॉड्यूल, अब मॉड्यूल फाइंड करना है तो एफ बी तो हमने फाइंड कर दिया मॉड्यूल के फॉर्म में, एन एफ जो है वो हमने एज्यूम किया 1.5 और एफ इफेक्टिव जो है, इफेक्टिव लोड, ठीक है, वो भी हमने फाइंड किया मॉड्यूल के फॉर्म में। तो अब हमें सब चीज़ मिल गई है वो भी मॉड्यूल के फॉर्म में। तो मॉड्यूल के फॉर्म में यहाँ पे, ठीक है, तो इस तरह से कुछ आएगा मॉड्यूल के फॉर्म में, ठीक है। तो ये जो आप ये है ना, आप देख सकते हो ठीक है, ये इस तरह से कुछ आएगा। तो अब हम कैलकुलेटर से ट्रायल और एरर मेथड से ये इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं आपको बताऊं, वैसे आप करते जाओ। चलो सबसे पहले अंडर क्यूब करो यहाँ पे, ठीक है, इज इक्वल टू करके यहाँ पे अंडर क्यूब कर दो। उसके बाद यहाँ पे सिंपली 484.52 लिखो प्लस 76.67 अंडर रूट आंसर लिख दो। यहाँ पे अगर आप आंसर लिख दोगे, सिंपल आंसर क्लिक करोगे, ठीक है, और फिर उसके बाद इक्वल टू इक्वल टू करते जाओ जब तक आपका आंसर स्टेबल ना हो, तो आपको ये मॉड्यूल जो है वो आपको मिल जाएगा। ठीक है, नाउ मॉड्यूल आपको मिल गया, तो हमारा एग्जाम्पल यहीं पे ख़त्म होता है। तो डिज़ाइन ऑफ गियर पेयर में हमने क्या फाइंड आउट किया, मॉड्यूल जेड जी डी पी। एक बार मॉड्यूल मिल गया तो हमें फिर मॉड्यूल अगर रखते हैं तो यहाँ पे डीपी मिल जाएगा, फिर एडेंडम मिल जाएगा, फिर गामा पी तो हमारे पास है ही, देन सेंटर डिस्टेंस मिल जाएगा। जहाँ पे भी मॉड्यूल आया था, ठीक है, और हमने वो बाकी रखा था, वो सब यहाँ पे मॉड्यूल रख के हमें मिल जाएगा। फेस विड्थ मिल जाएगी, डीजी मिल जाएगा, एचएफ यानी कि डिडेंडम मिल जाएगा। ठीक है, तो ये सब हमने आ, ये पर्टिकुलर bevel gear के एग्जाम्पल में फाइंड आउट करना है थ्रू मॉड्यूल फाइंड करके। ठीक है, तो इस तरह के एग्जाम्पल जो है वो बहुत आते आते हैं। सो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।